कभी कभी मुझे लगता है कि जीवन की सच्ची सिख्षा की कसोटी उसकी परिक्षा संकट के समय ही होती है अगर आप प्रोटेक्टिव एंवार्मेंट में हैं चारों तरब से समले हुए हैं कोई दिक्कत नहीं है कोई कस्ट नहीं है तो आप में सामर्त है कि जीवन पता ही नहीं चलता बहुत देखरेक भरे माहूल में सच्ची सिख्षा का पता कभी नहीं चलता सच्चे सामर्थ का भी पता नहीं चलता है इस कोरोना संकट ने दिखा दिया है कि देश के गाउं में रहने वाले लोग बले उन्होंने बड़ी बड़ी और नामी उनिवर्सिटी में सिख्षा न लिहो लेकिन इस दोरां उन्होंने मतलब आप सब ने अपने संस्कारों अपनी परंपराओं की सिख्षा के अध्भूत दर्शन कराए हैं गाउं से जो अपडेट आ रहा है जो जानकारी आ रही है वो बड़े-बड़े विद्वानों के लिए भी प्रणा देने वाली बाते हैं मेरे साथियों ये काम आपने किया है आपके गाउं के प्रतेक नागरिक ने किया है माताओं बहनों ने किया है मेरे आदिवासी भाई बहनों ने खेत खलिहान में काम करने वालों ने फसल कटाई वार बुवाई में जुटे साथियों ने देश को प्रेना देने वाला अद्भूत काम आपने किया है और इसलिए मैं हिंदुस्तान के हर गाउं को हर गाव वासियों को प्रणाम करता हूँ आप सभी ने दुनिया को बहुत सरल सब्दों में मंत्र दिया है और मैं मानता हूँ हमारे देश के हर कौने में आपका दिया हुआ यह मंत्र बहुत काम आएगा आपने बड़े सिंपल सब्दों मेंने कह दिया न सोशल डिस्टंसिंग का सब्द प्रयोग किया न लोकडाउन का शब्द का प्रयोग किया बड़े-बड़े देहकी दुरी का इस मंत्र के पालन पर गावों ने बहुत अध्भूत काम किया है दोगज दुरी याने सोशल डिस्टंसिंग बना कर रखने से आप कोरोना वायरस को भी खुद से दुर रख रहे हैं किसी संभवित संक्रमन से खुद को बचा रहे हैं और ये आपके ही प्रयास है कि आज दुनिया में चर्चा हो रही हैं कि कोरोना को भारत ने किस तरह जबाब दिया है साथियों इतना बड़ा संक्रट आया इतनी बड़ी वैश्विक महमारी आई लेकिन इन दो तिन महनों में हमने ये भी देखा है कि भारत का नागरिक सीमीत समसाधनों के बीच अनेक कठिनाईयों के सामने जुकने के बजाएं उसे टकरा रहा है लोहा ले रहा है ये सही है कि रुकावटे आ रही है परेशानी हो रही है लेकिन संकल्प का सामर्थे दिखाते हुए नई उर्जा के साथ आगे बढ़ते हुए नए नए तरीके खोते हुए देश को बचाने का